Singapore जाना है, ये वीडियो आपके लिए है। Hello guys, welcome to the channel. और मैं आपको आज के वीडियो में बताऊंगा कि आप कैसे Singapore का tourist visa apply कर सकते हो मल्टीपल एंट्री। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आपको कहाँ से apply करना है, क्या इसका प्रोसेसिंग टाइम है, कितना रुपए लगता है, और वीज़ा मिलने के बाद भी एक अराइवल कार्ड होता है जो कि मैंडेटरी होता है फिल करना, तो उसके बारे में बात करेंगे। और Form 14A कैसे भरते हैं वो सब कुछ मैं आपको आज की इस वीडियो में बताऊंगा। और अगर आप ये वीडियो पूरा देख लेना, आपको कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। मैं पूरा एंड टू एंड सारी चीज़ें कवर करूँगा। So make sure you watch this video till the end. Let's start the video. तो यार Singapore का जो वीज़ा है ना, उसको आप डायरेक्टली खुद से apply नहीं कर सकते, आपको एक एजेंट की ज़रूरत पड़ेगी। ये Singapore गवर्नमेंट ने खुद बोला है, ठीक है। अब यार बात आती है कि आपको कौन सा एजेंट चूज़ करना है, क्योंकि यार देखो मार्केट में बहुत सारे एजेंट्स हैं जो कि फ़ेक भी हैं, जो कि स्कैमर्स भी हैं, ठीक है। तो इसके लिए यार Singapore की गवर्नमेंट ने आपका काम आसान कर दिया है। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दे दे रहा हूँ, वहाँ पे Singapore की गवर्नमेंट ने खुद ऑथोराइज्ड एजेंट्स का नाम दे रखा है, एक लिस्ट दे रखी है। तो बस आपको देखना है कि आपके शहर में कौन सा एजेंट है, उसका कॉन्टैक्ट नंबर भी है उस लिस्ट में, तो वहाँ से आप एजेंट सेलेक्ट कर सकते हैं। और अगर आपके शहर में कोई एजेंट नहीं है तो उसका भी एक सोल्यूशन है, क्योंकि मेरे खुद के शहर में कोई एजेंट नहीं था, तो मैं आपको आगे बताऊंगा कि उसके लिए कैसे प्रोसेस करना है। तो चलो यार, सबसे पहले तो अब मैं आपको बता देता हूँ कि Singapore के tourist visa के लिए आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है। तो यार ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको रिक्वायर्ड हैं Singapore के tourist visa apply करने के लिए, और ये आपके एजेंट पर भी डिपेंड करता है। इसमें से कुछ डॉक्यूमेंट्स क्या पता आपका एजेंट आपसे ना मांगे, और कुछ ये भी हो सकता है कि कुछ एडिशनल डॉक्यूमेंट्स भी मांग ले, तो वो एजेंट टू एजेंट डिपेंड करता है। पर ये एक लिस्ट है जिससे आपका काम बन जाना चाहिए, इससे ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स मुझे नहीं लगता है और कुछ लगेगा। तो चलो एक बार इसको जल्दी से कवर कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको पासपोर्ट चाहिए जिसकी validity छः महीने की होनी चाहिए। जिस दिन आप Singapore से लौटोगे उस दिन से छः महीने तक वो और वैलिड होनी चाहिए। दूसरा जो होता है वो है पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोज़। तो आपको तीन पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो चाहिए रहेगी विथ वाइट बैकग्राउंड। इसके बारे में भी हम आगे बात करेंगे जब हम Form 14A के बारे में बात करेंगे। उसके बाद है cover letter. तो यार cover letter में आपको बस बताना रहता है कि मेरा नाम ये है और मेरे को यहाँ घूमने जाना है, और आपको अपने बारे में लिखना होता है। तो उसका भी मैं आपको एक सैंपल दे दे रहा हूँ, और अगर आपको इसको यूज़ करना है तो इसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ। उसके बाद जो है आपको फिल करना होता है Form 14A। तो यार ये सबसे इंपॉर्टेंट है, और Form 14A कुछ ऐसा दिखता है, मेरे पास ये है। तो ये है Form 14A। इसमें बेसिकली आपको अपना नाम डालना होता है, आपका मैरिटल स्टेटस क्या है, आपका सिटीजनशिप का क्या है, प्लेस ऑफ बर्थ क्या है, बेसिकली वही सब, ट्रैवल डॉक्यूमेंट नंबर, आपका एनुअल इनकम और Singapore में आप कहाँ पे रहोगे, और यही सब छोटी मोटी चीज़ें हैं। कम से कम पंद्रह से बीस मिनट लगेगा, और आपको इसमें फ़ोटो भी चिपकानी होती है। तो ये आपको फिल करना होता है। शायद अगर कोई एजेंट होता है जो खुद से भी फिल कर दे, बट बेटर यही है कि आप खुद से फिल करो ये फॉर्म को, ताकि आपको एक तसल्ली रहे कि हाँ ये फॉर्म मैंने भरा है, तो आपको एक पूरा कॉन्फिडेंस रहेगा। तो इसका जो है ना, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दे दिया है एक डमी Form 14A का, तो आप उसको चेकआउट कर सकते हो। उसको आपको बहुत ही ईजिली आप उसको देख के फॉर्म ये फिल कर सकते हो, ठीक है। इसके बारे में क्योंकि अपन ज़्यादा बात करें तो वीडियो का लेंथ फालतू में बढ़ जाएगा।
Form 14A जो है समय के साथ साथ चेंज होता रहता है, उसमें छोटे मोटे चेंजेस होते हैं। तो आपको आपका एजेंट देगा Form 14A, मैं इस वीडियो में उसको अटैच नहीं करूँगा क्योंकि जो सबसे लेटेस्ट फॉर्म है वो आपका एजेंट आपको प्रोवाइड कर देगा, बट मोर और लेस सेम ही होता है उसमें जो डिटेल्स होता है। सेकेंडली, अगर आप आपके साथ कोई आपका बच्चा जा रहा है जो कमाता नहीं है, या अगर कोई हाउस वाइफ है और उनका भी खर्चा आप करना चाह रहे हो, तो आपको सिर्फ अपना बैंक स्टेटमेंट दिखाने की ज़रूरत है और ये सब आपको cover letter में आपको मेंशन करना होगा कि ये ये मेरे साथ कंपनी करेंगे मुझे, लेकिन Form 14 है आपको सबका फिल करना होगा। और इसके रिलेटेड अगर आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप अपने एजेंट से भी बात कर सकते हो। उसके बाद जब आप Form 14A भर लेते हो, आपको रिटर्न टिकट चाहिए होती है Singapore की, रिटर्न टिकट या ऑनवर्ड टिकट। मेरे केस में तो मैंने, मैं Singapore से कंबोडिया जा रहा हूँ तो मैंने उसकी टिकट लगाई थी और मेरा वीज़ा अप्रूव हो गया। तो आपको बस एक ऑनवर्ड टिकट दिखानी होती है Singapore से बाहर जाने की। उसके अलावा आप, आप अगर आपने होटल बुक किया है तो आपको उसका कंफर्मेशन आपको दिखाना पड़ता है। तो ज़रूरी नहीं है कि आप प्रीपेड रखो, अगर प्रीपेड नहीं है, खाली आपने बुक कर रखा है तो भी चलेगा, आप होटल का जो है कंफर्मेशन दिखा सकते हो। उसके बाद जो है आपको जो है ऑथोराइजेशन लेटर चाहिए होता है कि मैं ऑथोराइज़ कर रहा हूँ इस पर्टिकुलर एजेंट को। इसमें आपको सिर्फ अपना नाम और साइन करना होता है, बाकी जो है एजेंट अपना डिटेल्स खुद भर लेता है। उसके बाद जो है वीज़ा डेटा फॉर्म, ये मेरे को मेरे एजेंट ने मांगा था, तो ज़रूरी नहीं है कि आपके एजेंट भी मांगे, बट इसमें भी बहुत ही सिंपल सी चीज़ें होती है कि आपका नाम क्या है, आपका पासपोर्ट नंबर क्या है, आपका सिग्नेचर, बस यही चाहिए होता है इसमें भी। उसके बाद <clears throat> आपको दो एम्प्लॉयमेंट के प्रूफ चाहिए होते हैं, तो वो कुछ भी हो सकता है, आप चाहे तीन महीने की सैलरी स्लिप दे दो, या तो आप अपना ऑफिस आईडी कार्ड दे दो, या तो फिर एनओसी दे दो। मेरे केस में मैंने तीनों दे दिया था, मैंने सैलरी स्लिप भी दे दी, मैंने अपना ऑफिस का आईडी कार्ड भी दे दिया था और एक एनओसी भी मैंने अपने ऑफिस से लेके दे दिया था। लेकिन आपको सिर्फ दो की ही ज़रूरत पड़ती है। अगर आपका बिज़नेस है तो आपको अपने बिज़नेस के पेपर्स दिखाने पड़ेंगे। उसके बाद आपको छः महीने का बैंक स्टेटमेंट दिखाना होता है और ये ई स्टेटमेंट भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि सील और साइन हो। अगर आपका एजेंट बोल रहा है आपको सील और साइन वाला चाहिए बैंक से, तो आप अपने बैंक जाओ और सील और साइन करवा के अपना स्टेटमेंट जो है पिछले छः महीने का आप सबमिट कर सकते हो। मेक श्योर आपका जो क्लोजिंग बैलेंस है वो मिनिमम सेवेंटी थाउजेंड होना चाहिए। सो आपका बैंक बैलेंस बेसिकली सत्तर हज़ार या उसके ऊपर होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपको अपने Form 14A में साइन करना होता है, फ़ोटो में, आधा फ़ोटो में और आधा Form 14A में। ये भी आपका एजेंट आपको बता देगा आपको ज़रूरत है कि नहीं है, पर मोस्ट ऑफ द केसेस में ये करना होता है। इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Form 14A दिया हूँ डमी वाला, उसमें आप चेक करोगे तो उसमें भी सेम वैसी है। तो मैंने जो नीचे दे रखा है ना, सेम टू सेम आपको वैसे ही Form 14A भरना है। और मैंने cover letter का भी नीचे लिंक दे रखा है जो मैंने खुद यूज़ किया था। उसके बाद अगर आप किसी और शहर में रह रहे हो, अगर आप अपने परमानेंट एड्रेस में नहीं रह रहे हो, जो आपका पासपोर्ट जहाँ पे इशू हुआ है उस शहर में अगर आप नहीं रह रहे हो, तो आपको अपना रेंटल अग्रीमेंट दिखाना होता है या कुछ भी इलेक्ट्रिसिटी बिल या कुछ भी ऐसा, ताकि आप प्रूव कर सको कि आप इस शहर में रह रहे हो। और बस इतना ही है, ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको करने होते हैं। इसमें एक दो ऊपर नीचे हो सकते हैं depending on your agent, but यही डॉक्यूमेंट्स यूजुअली यूज़ किए जाते हैं और मैंने भी यही डॉक्यूमेंट्स सबमिट किए थे अपने एजेंट को। और आपका जो वीज़ा है, जिस दिन आप सबमिट करोगे ये सारे डॉक्यूमेंट्स, उसके तीन से पाँच बिजनेस डेज़ के अंदर आपको आपका ई वीज़ा आपके ईमेल आईडी पे मिल जाएगा।
अब चलो बात करते हैं कि अगर आपके शहर में एजेंट नहीं है, वो ऑथोराइज्ड एजेंट जिसका Singapore गवर्नमेंट ने लिस्ट में नाम दे रखा है, अगर वो एजेंट आपके शहर में नहीं है तो आप ये कर सकते हो जो मैंने भी किया था कि आप कोई भी वेबसाइट में जाओ, जैसे कि मेक माई ट्रिप हो गया, मैंने तो मेक माई ट्रिप यूज़ किया था, तो वो लोग जो है आपका वीज़ा जो है प्रोसेस करवा देंगे। आपको जो है उनको डॉक्यूमेंट्स कुरियर करने होते हैं। वो लोग आप जब आप वीज़ा बुक करोगे उनके वेबसाइट से तो वो लोग आपको एक एड्रेस दे देंगे जहाँ पर आपको वीज़ा सबमिट करना होता है। तो या तो आप खुद जाके भी कर सकते हो, मेरे केस में तो मैं खुद गया वहाँ पर इंस्टेड ऑफ कुरियरिंग देम, तो मैं खुद अपना पासपोर्ट और सारे डॉक्यूमेंट्स वहाँ जाके सबमिट कर दिया और मुझे मेरा वीज़ा उसके पाँच से छः बिजनेस डेज़ के अंदर मिल गया था। तो बस यही है। और आपको अपना पासपोर्ट भी सबमिट करना होता है, तो एजेंट आपको आपका वीज़ा चेक करके वापस भी दे सकता है या तो रख भी सकता है। अगर वो अपने पास रख रहा है तो वो उसकी ज़िम्मेदारी है कि आपको आपके करेंट एड्रेस में वो आपको वापस वो कुरियर बैक करे, लेकिन मोस्ट ऑफ द केसेस में वो पासपोर्ट वापस ही दे देते हैं, बस जस्ट चेक करके एंड उसका कॉपी लेकर। तो ये ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं यार आपको चाहिए Singapore का वीज़ा के लिए, और बहुत ही आसानी से आ जाता है। और जब आपको Singapore का वीज़ा आ जाता है ना, तो उसके बाद यार एक और चीज़ है, वो है अराइवल कार्ड, ठीक है। तो जब आप Singapore जाते हो तो उसके डिपा आपके डिपार्चर डेट के तीन दिन पहले आपको एक अराइवल कार्ड भरना होता है, और इवन ये चीज़ जो है आपके ई वीज़ा में भी मेंशन रहेगा फोर्थ पॉइंट में। तो ये उसका लिंक है और मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको अराइवल कार्ड भरने का लिंक दे दूँगा। उसमें बस आपको अपना छोटा मोटा डिटेल्स देना होता है, आपका वीज़ा application नंबर, आपका पासपोर्ट नंबर और आप किस डेट में आ रहे हो, और बस आपको सबमिट करना होता है। और ये अराइवल कार्ड आप सिर्फ तीन दिन पहले भर सकते हो जिस दिन आप Singapore के लिए डिपार्ट कर रहे हो। तो मेक श्योर कि आप ये अराइवल कार्ड भर दो। आपको इंडियन एयरपोर्ट में ये चीज़ पूछ सकते हैं कि आपने अराइवल कार्ड भरा है कि नहीं, और आपका वीज़ा, ये दो चीज़ आपको Singapore जाने के लिए चाहिए होता है। उसके बाद आप आराम से अपनी फ़्लाइट लेके Singapore जा सकते हो। वहाँ पे गेट्स लगे होते हैं, वहाँ पे बस आपको अपना पासपोर्ट स्कैन करना है और आप Singapore में एंट्री ले लोगे। तो बस यार इतना सा प्रोसेस है, बहुत ही ईजी प्रोसेस है। डॉक्यूमेंट्स हाँ थोड़े बहुत चाहिए होते हैं, लेकिन अगर आपका application जेन्युइन है, अगर आपका cover letter सही है और अगर आपने सही से Form 14A फिल किया है, जो सब कुछ मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, तो आपको कोई भी तरीके की प्रॉब्लम नहीं होगी।
और बात करें इस वीज़ा के प्राइस के बारे में तो जो Singapore की एम्बेसी है वो थर्टी Singapore डॉलर्स चार्ज करती है एजेंट्स से, लेकिन आपको अपने एजेंट्स को भी एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ता है, तो वो कहीं भी 500 से लेके 1500 के बीच कहीं भी रेंज कर सकता है। तो तीस Singapore डॉलर करीब मान के चलो 2000 हो जाते हैं। और उसके अलावा अगर आप हज़ार रुपये एक्स्ट्रा दे तो आपको करीब तीन हज़ार के आसपास ये वीज़ा पड़ना चाहिए। मैंने टोटल थर्टी फाइव हंड्रेड पे किया था, मेरे से थोड़ा ज़्यादा लिया था मेक माई ट्रिप वालों ने, क्योंकि I think make my trip authorise नहीं है और वो फिर मेरे को किसी ऑथोराइज्ड एजेंट के पास भेजेंगे, ऐसा कुछ हो सकता है, मैं श्योर नहीं हूँ। पर मैंने पैंतीस सौ रुपये दिए थे और मैंने भी दो तीन जगह सर्च किया, कई लोग इसका चार हज़ार भी लेते हैं टोटल में, कई लोग साढ़े चार हज़ार भी ले रहे हैं, तो वो डिपेंड करता है agent to agent. But I think तीन से साढ़े तीन के बीच में आपका काम हो जाना चाहिए। बहुत सारी वेबसाइट्स हैं यार, मेक माई ट्रिप है, अकबर ट्रैवल्स है, और भी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, आप बस गूगल में सर्च करोगे आपको मिल जाएगा। नहीं तो मैं तो आपको ऑथोराइज्ड एजेंट्स का लिस्ट नीचे दे रखा हूँ। सबसे बेस्ट वही होगा कि आप उनसे कांटेक्ट करो तो वो आपको सबसे बेस्ट प्राइस में वही लोग आपको दिला पाएंगे। तो बस यही था यार, आपको कैसे अप्लाई करना है वीज़ा के लिए। और इस वीडियो से रिलेटेड आपको अगर कोई भी क्वेश्चन है तो make sure you comment down below, मैं आपके क्वेश्चन का आंसर ज़रूर से दूंगा। और Singapore की बहुत अच्छी अच्छी वीडियोज़ आने वाली हैं इस वीडियो के बाद से, so make sure you subscribe the channel. मैं ऑलरेडी बहुत सारे कंट्रीज़ से वीडियो बना चुका हूँ, जैसे कि दुबई हो गया, इंडोनेशिया हो गया, मलेशिया हो गया, और अभी Singapore और कंबोडिया के भी वीडियोस मैं डालूंगा और बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियोस आने वाले हैं। So make sure that you have subscribe my channel और बहुत ही जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।